हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे दिख रहे होंगे कि निफ्टी अभी आपका 17,107 के लेवल पे ट्रेड कर रहा और अभी टाइम हो रहा है 10:22 AM। अगर ये 17,100 के लेवल को ब्रेक करके नीचे आता है तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे। क्यों लेंगे सारा कुछ मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, लेकिन अभी आपको ये ट्रेड समझना है। तो यहाँ पे अगर आप चार्ट पे अब देखो तो यहाँ पे क्या हुआ, 17,100 का लेवल ब्रेक कर दिया है निफ्टी और अभी ये आपका 17,095 के लेवल पे ट्रेड कर रहा। मतलब जो हमें सेल साइड की तरफ पोजीशंस लेना था वो पोजीशंस मेरा यहाँ पे एक्टिव हो चुका है। अब हमारा यहाँ पे एसएल क्या होगा ये सब हम पहले ही डिसाइड कर लिए थे। स्टॉप लॉस मेरा होगा यहाँ पे 17,140 के लेवल पे, यानी जो स्टॉप लॉस मेरा होगा वो 40 पॉइंट का हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा। और टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो 17,050 हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा और 17,000 जो कि क्रूशियल सपोर्ट लेवल है वो हमारा दूसरा टारगेट प्राइस होगा। तो ये हमारा T1 है और ये हमारा T2 होगा। और यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जा रहे हैं। अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे आप 17,100 यानी at the money put options को आप यहाँ पे बाई करना प्रेफर कर सकते हैं। तो ये सारा हमारा क्या हो जाएगा, ट्रेड सेटअप हो जाएगा। अब ये सारा ट्रेड सेटअप हमने क्यों लिया है, किस बेसिस पे लिया, चलिए वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ और वही चीज़ आपको समझना है। मैं यहाँ पे क्या ट्रेड ले रहा हूँ वो समझने से आपको ज़्यादा फायदा नहीं मिलने वाला, बस आप ट्रेड सेटअप समझिए। अब देखिए यहाँ पे हो क्या रहा, प्राइस आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। अब यहाँ पे एक और काम हुआ है, सबसे पहले प्राइस आपका 17,100 के नीचे ओपन हुआ था, फिर इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकला। मतलब ये जो लेवल है ये आपका 17,100 17,100 रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था। प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, ये रेजिस्टेंस किस में कन्वर्ट हो गया, सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया। तो अगर इसके बाद सपोर्ट लेवल हमारा ब्रेक होता है तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ आसानी से जा सकते हैं, ईजिली जा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने सपोर्ट लेवल को आइडेंटिफाई किया और उस सपोर्ट लेवल के बेसिस पे हमने ट्रेड इनिशिएट किया। लेकिन सिर्फ सपोर्ट लेवल के बेसिस पे ही हमने नहीं लिया, यहाँ पे हमने एक और फैक्टर को देखा। वो फैक्टर क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए अपसाइड मूव जा रहा है और यहाँ पे ये और ये और ये तीन कैंडल ने ऑलमोस्ट सेम टॉप बनाया है। और जब भी आपको आगे कभी ऐसा देखने को मिले दो या फिर दो से ज़्यादा कैंडल क्या बनाए, सेम टॉप बनाए, तो आप समझ जाइए क्या है, यहाँ पे टॉप फॉर्मेशन हो गया है, यानी अप ट्रेंड जो है वो समाप्त होने वाला है या बहुत जल्दी खत्म होगा और उसके बाद प्राइस यहाँ से नीचे साइड की तरफ जाएगा।
तो हमें यहीं पे आइडिया मिल गया था कि प्राइस यहाँ से नीचे जा सकता है, लेकिन हम यहाँ पे सेल नहीं करेंगे। हम क्रूशियल सपोर्ट लेवल जो 17,100 है उसके ब्रेक होने का इंतजार करेंगे और जैसे इसको ब्रेक करके प्राइस नीचे गया, यहाँ पे हमने सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट किया। और आप देख रहे हैं टाइम यहाँ पे 10:25 AM हो रहा है और प्राइस हमारे फेवर में ही जा रहा है, यानी लगभग 25 पॉइंट के करीब हमारे फेवर में प्राइस मूव कर चुका है। तो ऐसे ही आपको सारा कुछ को कंसीडर करते हुए ट्रेड सेटअप तैयार करना, कोई एक फैक्टर नहीं होता जिसके बेसिस पे हम ट्रेड लेते हैं। तो यहाँ पे हमने सपोर्ट लेवल को आइडेंटिफाई किया, उसके बाद हमने कैंडल स्टिक के नेचर को समझा और इस नेचर को समझते हुए हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड लिया है। लेकिन यहाँ पे एक और रिस्क है, आपको रिस्क भी ध्यान रखना पड़ेगा। अभी जो मार्केट का ट्रेंड है वो कैसा ट्रेंड है, वो आपका अप ट्रेंड है। और यहाँ पे हम ट्रेड क्या ले रहे हैं, यहाँ पे जो हम ट्रेड ले रहे हैं वो सेल साइड की तरफ ले रहे हैं, मतलब यहाँ पे हम अगेंस्ट द ट्रेंड जा रहे हैं और अगेंस्ट द ट्रेंड जाने में रिस्क बहुत ज़्यादा है, मतलब यहाँ पे जो हम ट्रेड ले रहे हैं उसमें रिस्क है। तो इसलिए हमने क्या किया, हमारा जो एस एल है सिर्फ 40 पॉइंट का है। तो जब भी आप अगेंस्ट द ट्रेंड जाओ, रिस्की ट्रेड लो, स्टॉप लॉस छोटा सा रखो और जेन्यून रखो। ऐसा भी नहीं कि आप कहीं और स्टॉप लॉस रख दो, छोटा होना चाहिए, जेन्यून होना चाहिए। तो उसी सबको देखते हुए हम यहाँ पे ट्रेड ले रहे हैं। और अगर आप अगेंस्ट द ट्रेंड जा रहे हो तो इस तरह का कैंडल का फॉर्मेशन होना जरूरी है और ये आपको कॉन्फिडेंस देता है। अगर आपका मार्केट डाउन ट्रेंड में है और आप अप साइड की तरफ जा रहे हैं तो इस तरह का ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन भी होना जरूरी है। और देखिए जो हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस था 17,050 का, बात करते करते ही यानी 5-6 मिनट में इसने पहला टारगेट प्राइस को आसानी से हिट कर दिया, अब उसके नीचे चला गया। तो अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हम एक और चीज़ का इस्तेमाल करेंगे अगर हम अगेंस्ट द ट्रेंड जा रहे हैं तो, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस। हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारा स्टॉप लॉस कहाँ पे था, 17,140 के लेवल पे। हमने सेल पोजीशंस लिया था 17,100 के लेवल पे। अब मार्केट मेरे फेवर में 50 पॉइंट से ज़्यादा मूव कर गया, तो यहाँ पे हम एसएल इवन आपका लगभग 70 पॉइंट मूव कर गया, तो यहाँ पे हम एसएल रखेंगे 17,070 के लेवल पे, यानी एनी हाउ यहाँ पे मुझे 30 पॉइंट का प्रॉफिट बनाने से कोई नहीं रोक सकता। यानी अब मार्केट अगर मेरे अगेंस्ट भी गया तो मुझे यहाँ पे प्रॉफिट जरूर मिलेगा। और देखिए दो कैंडल ने प्राइस को कहाँ से ला दिया, 120 करीब से कहाँ पे ला दिया, 17,030 के करीब, यानी लगभग 90 पॉइंट का डाउनफॉल मूव दिखा दिया। और इस तरह का दो कैंडल प्राइस को ऊपर भी ले जा सकता है, इसलिए यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का रखना बहुत ज़रूरी है और हम अगेंस्ट द ट्रेंड जा रहे हैं इसलिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल हम जरूर करेंगे।
उसके बाद हम आगे भी देखते हैं कि आगे यहाँ पे क्या कुछ हुआ है और जैसे ही हमें बायर्स में स्ट्रेंथ देखने को मिलेगा हम क्या करेंगे, अपने पोजीशंस को एग्जिट करेंगे। तो यहाँ पे आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं जब यहाँ पे हमें बायर्स का थोड़ा सा प्रेजेंस दिखेगा और उस टाइम पे आपको क्या करना है वही चीज़ मैं आपको समझाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए मार्केट जो अभी आपका ट्रेड कर रहा है 17,026 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है, यानी बहुत नीचे ही आपका ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे क्या करेंगे, हम स्टॉप लॉस को थोड़ा सा और नीचे ले आएंगे, यानी यहाँ पे जो हमारा एसएल हो जाएगा वो 17,050 के लेवल पे हो जाएगा। यानी एनी how यहाँ पे हमने 50 पॉइंट का प्रॉफिट सिक्योर कर लिया है। अब यहाँ पे अगर बायर्स का एंट्री होता है और कैंडल में स्ट्रेंथ कम दिखता है तो यहाँ पे हम निकल जाएंगे। यहाँ पे देखिए अभी भी सेलर्स का स्ट्रेंथ बना हुआ है, ये कैंडल भी आपका ओपन इक्वल टू हाई बना है, that means to यहाँ पे अभी भी सेलर्स का स्ट्रेंथ हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर सेलर्स का स्ट्रेंथ कंटिन्यू रहता है तो हम जो अगला टारगेट प्राइस है 17,000 उसके लिए भी जाएंगे। लेकिन अगर यहाँ पे कैंडल में हमें वीकनेस देखने को मिलता है तो क्या करेंगे, हम यहीं पे प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं, नहीं तो हम अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ कंटिन्यू करना चाहेंगे। अब देखिए बहुत देर के बाद लगातार तीन रेड कैंडल के बाद यहाँ पे हमें ग्रीन कैंडल दिख रहा, मतलब बायर्स का प्रेजेंस यहाँ पे आ चुका है, बायर्स यहाँ पे एक्टिव हो चुके हैं। और मैंने आपको पहले ही बताया था कि जैसे ही प्राइस नीचे आएगा क्या होगा, यहाँ पे बायर्स जरूर एंट्री करेंगे, क्योंकि मार्केट आपका गैप अप ओपन हुआ है और बायर्स को यहाँ पे मौका नहीं मिला है एंट्री करने का। ये जो लेवल है इस लेवल के बीच में कोई भी एंट्री नहीं किए हैं। और देखिए जो ओपनिंग प्राइस है उससे प्राइस नीचे आया और ये आपका लगभग 17,000 के करीब आ गया, इससे जस्ट 20 पॉइंट ऊपर है, लेकिन ये अच्छे खासे लेवल पे आ चुका है। और यहाँ पे देखिए बायर्स एंट्री भी कर रहे हैं। तो हम फॉर द सेफ्टी रीजन क्या करेंगे, हम अपना ट्रेलिंग एसएल 17,050 पे रख लेंगे। यानी आप चाहते हैं 30 पॉइंट रिस्क पे लेना तो आप यहाँ पे 30 पॉइंट रिस्क पे ले सकते हैं, नहीं तो जो लोग चाहते हैं प्रॉफिट बुक करके निकलना वो यहाँ पे 80 पॉइंट का प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं, या नहीं तो चाहते हैं आप 50 पॉइंट का प्रॉफिट हम सिक्योर कर लें और 30 पॉइंट का रिस्क पे रखें तो वो ट्रेड भी हो सकता है। तो देखिए सिचुएशन क्या है और इसी सिचुएशन के अकॉर्डिंग आपको डिसीजंस लेना है और क्विक डिसीजंस लेना है, ज़्यादा टाइम यहाँ पे वेस्ट नहीं करना है। तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस है, लोग अपने नेचर और अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे डिसीजंस ले सकते हैं। और यहाँ पे देखिए बार बार candle colour green red green red हो रहा, मतलब यहाँ पे सेलर्स में स्ट्रेंथ नहीं बन पा रहा। और कैंडल के साइज को देखिए, साइज बहुत छोटा है। इन तीन कैंडल के रिस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो इसका साइज बहुत ज़्यादा छोटा है, यानी ये दिखा रहा है कि सेलर्स में स्ट्रेंथ कम हो गया है। ये मैं आपको लाइव मार्केट बता रहा हूँ और अभी टाइम हो रहा है आपका 10:37, यहाँ पे टाइम अपडेट हो रहा होगा, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे अब हमें क्या देखने को मिला है, यहाँ पे अब हमें देखने को मिला है कि सेलर्स यहाँ पे कमजोर हो रहे हैं और जो बायर्स हैं वो यहाँ पे एक्टिव हो चुके हैं और आने वाले टाइम में बायर्स अपना स्ट्रेंथ यहाँ पे दिखा सकते हैं। तो हम वेट करेंगे, अगर बायर्स के तरफ से स्ट्रेंथ आया तो सेल पोजीशंस को इमीडिएटली स्क्वायर ऑफ करके बाय साइड की तरफ जाएंगे, विद द ट्रेंड जाएंगे। ट्रेंड क्या है, अपसाइड की तरफ, तो अपसाइड की तरफ जाना हम प्रेफर करेंगे। लेकिन यहाँ पे हम अपसाइड की तरफ कब जाएंगे, अगर ये आपका 17,050 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम 17,000 का एसएल होगा हमारा और यहाँ पे 17,100 के टारगेट प्राइस के लिए आसानी से जा सकते हैं। यानी अगर हम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की बात करें तो यहाँ पे क्या है, वन इज टू वन है, लेकिन रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हमारे फेवर में, क्योंकि यहाँ पे हम ट्रेंड के साथ जा रहे हैं। तो यहाँ पे हम इंतजार करेंगे और बायर्स में थोड़ा बहुत स्ट्रेंथ हमें देखने को मिल रहा है, आप देख सकते हैं। तो इसी तरीके से लाइव मार्केट में आपको ट्रेडिंग डिसीजंस लेना है और यही वो सिचुएशन होता है जहां पे मोस्टली लोग क्या करते हैं, ट्रैप हो जाते हैं, डिसीजन सही से नहीं बना पाते हैं और उनको समझ में नहीं आता है कि वो क्या करे। तो यहाँ पे आपको ठंडे दिमाग से सोचना, बिल्कुल भी घबराना नहीं है, आपको यहाँ पे सही डिसीजंस लेना है, ज़्यादा पैनिक नहीं करना और ज़्यादा एक्साइटेड भी नहीं होना। ज़्यादा एक्साइटेड या ज़्यादा पैनिक करोगे तो आपका वहाँ पे जो सेंस होता है वो काम करना बंद कर देता और आप फिर जल्दबाजी में कोई डिसीजंस ले लेते हो। तो हमें यहाँ पे एंट्री नहीं करना है। अब देखिए यहाँ पे ये जो ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन किया, यहाँ पे क्या दिख रहा है, बायर्स में स्ट्रेंथ अब हमें देखने को मिल गया। तो इसलिए यहाँ पे हमने क्या किया था, जो मार्केट में हमारा एक्सपीरियंस था वो एक्सपीरियंस भी काम आता है। तो इसलिए मैंने बोला है कि मार्केट में एक्सपीरियंस जरूर गेन कीजिए और वो ट्रेडिंग के समय यूज भी करना है। अब यहाँ पे एक और चीज़ मैंने आपको बताया था, शायद आपने अभी तक गौर नहीं किया होगा। यहाँ पे मैंने क्या बोला था, तीन कैंडल ने मिलके क्या बनाया, सेम टॉप बनाया है। और अगर आप नीचे में अभी सेम चीज़ गौर करेंगे, दो कैंडल ने मिलके क्या बनाया, सेम बॉटम बनाया है। और मैंने बोला भी था कि जब भी दो या दो से ज़्यादा कैंडल आपका सेम टॉप या सेम बॉटम बनाता, समझ जाइए कि यहाँ पे जो गिरावट है वो यहाँ पे रुकने वाला है, यानी प्राइस यहाँ से अप साइड की तरफ जा सकता है और सेम टॉप बनाया मतलब प्राइस नीचे साइड की तरफ गिर सकता है। तो यहाँ पे हमें हिंट मिल रहा है कि प्राइस ऊपर साइड की तरफ जा सकता है और यहाँ पे बायर्स में हमें स्ट्रेंथ भी देखने को मिल रहा है और ट्रेंड भी आपका अपसाइड की तरफ है। मार्केट भी आपका गैप अप ओपन हुआ है, बायर्स इंतजार कर रहे थे नीचे आने का, प्राइस नीचे आया भी है। मतलब पूरा स्टोरी हमारे फेवर में है कि यहाँ पे बाय साइड की तरफ जा सकते हैं, बस लेवल हमें सेलेक्ट करना है और यही बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप गलत लेवल पे एंट्री करोगे तो चांसेस है कि आपका एसएल हिट हो सकता है। तो यहाँ पे हम अभी भी इंतजार कर रहे हैं 17,050 के लेवल का, और जैसे ये लेवल मिलेगा हम यहाँ पे क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। तो यहाँ पे मैं आपसे थोड़ी देर बाद मिलता हूँ जब हमारा इस लेवल को मार्केट हिट कर देता है।
तो यहाँ पे देखिए मार्केट क्या हुआ, हमारे लेवल 17,050 को हिट कर दिया। यहाँ पे आप लेवल्स देख सकते हैं, यानी यहाँ पे हमने एंट्री ले लिया है और इस तरफ एंट्री कहाँ पे लिया है, इस तरफ एंट्री हमने बाई साइड की तरफ लिया है। और हमारा टारगेट स्टॉप लॉस पहले से वेल डिफाइन ही है। एसएल जो है वो हम 17,000 के लेवल पे रखेंगे। टारगेट प्राइस मेरा क्या है यहाँ पे 17,100 के करीब है। एसएल भी डिफाइन है, एंट्री हमने 17,050 के लेवल के करीब लिया है। अब यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहूँगा, जो यहाँ पे ये कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, देख सकते हैं ये कैंडल, ये क्या बना है, ये आपका छोटा सा ड्रैगन फ्लाई डोजी कैंडल का फॉर्मेशन किया है। ये भी हमें स्लाइटली पॉजिटिव हिंट देता है। और यहाँ पे एक और चीज़ हुआ है जो कि मैंने पहले एक्सप्लेन किया था कि तीनों कैंडल ने क्या बनाया, आपका सेम बॉटम का फॉर्मेशन किया है, एग्जैक्टली ऐसा ही जैसा यहाँ पे तीन कैंडल ने आपका सेम टॉप का फॉर्मेशन किया था। तो यहाँ पे टॉप बना था और यहाँ पे ये बॉटम बन गया और प्राइस यहाँ से अप साइड की तरफ निकल रहा है। तो यहाँ पे हमें इंतजार है अपने लेवल का, यानी मार्केट 17,100 करीब आएगा तो वहाँ पे हम देखेंगे कि क्या कुछ हाल है। यहाँ पे अगर बाइंग मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा तो हम और अगले टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं 17,150 और 17,200। लेकिन इस लेवल करीब आने के बाद अगर ऐसे ही बायर्स में स्ट्रेंथ की कमी देखने को मिलता है तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करके मार्केट से निकल जाएंगे। तो सिचुएशन को देखते हुए हमें यहाँ पे इंट्राडे ट्रेड लेना और मार्केट मेरे फेवर में ऑलरेडी 10 से 15 पॉइंट आ गया है। और जैसे ही मार्केट मेरे फेवर में 30 पॉइंट आएगा तो हमने जिस भी लेवल पे बाई किया वो हमारा एसएल बन जाएगा, यानी यहाँ पे अपने एसएल को इंक्रीज करके कहाँ पे ले आएंगे, 17,050 पे ले आएंगे। देखिए यहाँ पे ज़बरदस्त मूव दिखाया और लगभग 22 पॉइंट मेरे फेवर में आ गया। तो अभी वेट करेंगे, जैसे ही आपका 17,080 के लेवल पे आएगा हमारा एसएल कहाँ पे आ जाएगा, 17,050 पे आ जाएगा। यानी मार्केट अगर यहाँ से गिरता भी है तो हमें एनी how नुकसान नहीं होना चाहिए अगर मार्केट मेरे फेवर में 30 से ज़्यादा पॉइंट आ गया तो। तो यहाँ पे आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं जब आइदर मार्केट मेरे स्टॉप लॉस को हिट करेगा या फिर टारगेट प्राइस को हिट करेगा। अब यहाँ पे देखिए टाइम हो रहा है आपका 11:06, यानी ग्यारह बज के छः मिनट के करीब हो रहा। और प्राइस देखिए अभी जो ट्रेड कर रहा आपका, कहाँ पे ट्रेड कर रहा, ये आपका 17,084 के करीब ट्रेड कर रहा है। यानी मार्केट मेरे फेवर में 30 पॉइंट से ज़्यादा आ गया। यानी यहाँ पे हमारा जो एसएल है वो चेंज करके कहाँ पे लाना है, 17,050 के करीब यहाँ पे हमारा एसएल लाना है। यानी एनी how अब यहाँ पे मुझे नुकसान नहीं होने वाला है। और यहाँ पे हम मार्केट के ट्रेंड के साथ जा रहे हैं तो नुकसान हमें होना भी नहीं चाहिए। और हमने काफ़ी सोच समझ के सिर्फ एक फैक्टर को नहीं देखा, मल्टीपल फैक्टर को देखा है। और अब देखिए मार्केट हमारा टारगेट से सिर्फ 10 पॉइंट दूर है, यानी पहले टारगेट से सिर्फ 10 पॉइंट्स यहाँ पे दूर है मार्केट।
और देखिए अब तो और नज़दीक जा रहा है और उम्मीद है कि शायद यही कैंडल आपका 17,100 के लेवल को हिट कर दे, इससे ज़्यादा दूरी पे नहीं है। और यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस आसानी से हिट हो सकता है, बस 5 पॉइंट दूर है हमारा टारगेट प्राइस। यहीं पे हम प्रॉफिट बुक करके निकल भी सकते हैं, नहीं तो हम टारगेट प्राइस के लिए वेट करेंगे। 50 पॉइंट का टारगेट प्राइस है और इस लेवल को हिट करेगा, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा यहाँ पे हमें दिख रहे हैं। तो यहाँ पे अब हम ऑप्शन चेन पे आ गए, देख रहे हैं प्राइस आपका अभी ट्रेड कर रहा है 17,099 के लेवल पे, यानी टारगेट प्राइस से सिर्फ एक पॉइंट दूर है। और यहाँ पे हम देखते हैं कि 17,100 के ऊपर क्या कुछ दिख रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं हमारा टारगेट प्राइस हिट हो गया, यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे, यानी तो हम अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करेंगे। और यहाँ पे अगर हम 17,100 के लेवल पे देखें तो पुट साइड की तरफ आपका लगभग 37.5 लाख के करीब ओपन इंटरेस्ट है और इधर आपका change in open interest 36 lakh के करीब है। वहीं अगर हम कॉल साइड की तरफ देखें तो यहाँ पे लगभग आपका 55 लाख के करीब कॉल राइटर्स मौजूद है और यहाँ पे भी लगभग आपका 37 लाख के करीब चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है। मतलब सारे कुछ लिहाज से 17,100 लेवल पे कॉल राइटर्स का दबदबा बना हुआ है। मतलब ये सिचुएशन देख के लग रहा है कि 17,100 के ऊपर निकल पाना निफ्टी के लिए बहुत मुश्किल होने वाला है। तो यहाँ पे हम ऑप्शन चेन की भी मदद ले रहे हैं। देखिए जहाँ पे हमें कंफ्यूजन लग रहा वहाँ पे हमने ऑप्शन चेन की मदद लिया और यहाँ पे हमें क्लियर क्या पता चल गया कि मार्केट इसके ऊपर निकल पाना थोड़ा सा मुश्किल है। यहाँ पे पुट राइटर्स को बहुत ज़्यादा दम लगाना पड़ेगा, तब जाके मार्केट 17,100 के ऊपर निकल पाएगा, लेकिन वैसा होता हुआ नहीं दिख रहा है। यहाँ पे OI या चेंज इन OI दोनों को अगर हम कंसीडर कर लें तो यहाँ पे कॉल राइटर्स बहुत ज़्यादा हावी दिख रहे हैं। तो वापस से यहाँ पे हम चार्ट पे आना चाहेंगे और हमने जो टारगेट प्राइस सेट किया था देख सकते हैं 17,100 का वो टारगेट प्राइस आसानी से हमारा ईजिली हिट हो गया था। तो अब चार्ट पे चलते हैं कि देखते हैं कि आगे हमें क्या करना है। तो अब देख सकते हैं चार्ट पे आ चुके हैं, टाइम हो रहा है 11:16 AM। अब यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा टारगेट प्राइस था 17,100 का वो हिट हो गया और हमने ऑप्शन चेन में देखा है कि इसके ऊपर जाने के चांसेस कम दिख रहे हैं। तो क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमें 50 पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा उस प्रॉफिट को यहाँ पे हम बुक करना चाहेंगे। अब तो हमने प्रॉफिट बुक कर लिया, पहले में कितने पॉइंट का प्रॉफिट मिला था? पहले में जो लोग ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखे होंगे 50 पॉइंट, या नहीं तो जो लोग 17,020 पे बुक किए होंगे 80 पॉइंट। ये हमारा पहला ट्रेड में प्रॉफिट मिला था। दूसरा ट्रेड हमने अभी लिया, यहाँ पे हमें एकदम क्लियर कट 50 पॉइंट का प्रॉफिट मिला है। तो क्या इसके बाद हम ट्रेड लेंगे? इसके बाद हम देखेंगे कि मार्केट हमारे लेवल्स के अकॉर्डिंग मूव करता है तो ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड नहीं लेंगे। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इंकरेज कीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।